जन्पत पंचायद देवसर के CEO ने दो कर्मिचारियों के नाम पर तक्रीबन 40,000 रुपे मांदे अत्वा वेतन के नाम पर आहरित कर लिया है यहाँ वेतन जन्पत निधी से 16 जून को अहरित की गई है उक्त दोनों कर्मिचारी कब से और कहां कारियरत है जन्पत के कर्मिचारियों को भी कोई आता पता नहीं है केवल जन्पत सीईओ को समभवत हब पता है अभी हमामला गर्माने लगा है जिसके जन्पत पंचरायत सीईओ रितुराच के यहाँ पहुँच कई है और उन्होंने उक्त मामले की खोज खबर लगाना भी शुरू करती है सूत्रो समीली जानकारी के अनुसार जन्पत पंचायत देवसर के आशुतोष कुमार दिवेदी वा कृष्ण कुमार तिवारी के नाम से पर तथा कहां पर कारिरत हैं उनसे कौन से काम लिये जा रहे थे इसकी जानकारी करीब करीब यहां के किसी भी कर्वचारियों को पता नहीं है हाला कि CEO प्रमूद ओजहा ने यहां कहते हुए उक्त आरोप को खारिच कर दिया है कि दोनों कर्वचारियों को कलेक्टर के रेट पर वर्ष 2018 अक्टोबर में तीन महीने के लिए रखा गया था और वहीं भुगतान 16 जून 2020 को किया गया है इधर जन्पत पंचायत की सूतरोद्वारा सवाल उठाया गया है कि 2018 में कंटी जैंसी पर रखे गए दोनों कर्वचारियों के बारे में किसी को कोई जानकारी नहीं है साथ ही करीब पौने दो साल बाद इन्होंने भुगतान क्यों किया है इसके पहले अन्य सीई ओ भी रह चुके है फिलहाल दो कर्मिचारियों के मांदे भुगतान किये जाने को लेकर जन्पत पंचायत दिरसर की सीई ओ घिरते नजर आ रहे है इस मामने को जला पंचायत सीई ओ ने गंभिरता से लेते हुए जाच पड़ताल कराना शुरू कर दिया है रितुराज सीई ओ का कहना है कि दोनों कर्मिचारियों का भुगतान वर्ष 2008 अक्टोबर वर नवंबर महीने का है कलेक्टर दर पर उन्हें तीन महीने के लिए रखा गया था मांदेल लंबित था इनसे क्या काम लिये जा रहे थे और कंटल जैंसी पर किस हैसियत से रखा गया था हमें नहीं पता